Hello friends, welcome to studynews. आज हम लोग इस वीडियो में बौद्ध धर्म और गौतम बुद्ध के बारे में जानेंगे। गौतम बुद्ध के ज्ञान की प्राप्ति, उनके जन्म से लेकर उनके मृत्यु तक के बारे में इस वीडियो में हम लोगों को जानने को मिलेगा। तो जो बौद्ध धर्म है उसमें जो बौद्ध शब्द है ये बुद्ध शब्द से निकला है, जिसका अर्थ होता है प्रकाशवान या जागृत। बौद्ध धर्म के संस्थापक यानी महात्मा बुद्ध का जन्म पाँच ईसा पूर्व में कपिलवस्तु के पास लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। बुद्ध के निश्चित जन्म स्थान की पहचान अशोक द्वारा 250 ईसा पूर्व में स्थापित की गई थी रुम्मिनदेई स्तंभालेख। इस पर लिखा हुआ था, इस पर खुदा हुआ है, हिद बुद्धे जाते शाक्यनुत हिद भगवा जातती। ये ब्राह्मी लिपि में लिखा हुआ था। इसी से हमें यह साक्ष्य मिलता है कि गौतम बुद्ध जी का जन्म लुम्बिनी में पाँच ईसा पूर्व में हुआ था। महात्मा बुद्ध के पिता का नाम शुद्धोधन था, जो कि कपिल वस्तु के शाक्य गणराज्य के मुखिया थे। उस वक्त एक महाजनपद था, कौशल महाजनपद, इसी के अधीन आता था ये शाक्यगढ़। महात्मा बुद्ध की माता का नाम महामाया था, जिनका संबंध रामग्राम के कोलियगढ़ से था। जब गौतम बुद्ध पैदा होने वाले थे ना, तो इनकी माता यानी महामाया अपने पिता के घर देवदह, जो आजकल गोरखपुर ज़िले में स्थित है, वहाँ जा रही थी। तो लुम्बिनी नाम के स्थान पर एक बाग था, उसी में एक सालवृक्ष के नीचे उन्होंने सिद्धार्थ यानी गौतम बुद्ध को जन्म दिया। इनका नाम सिद्धार्थ रख दिया गया। इनके जन्म के बाद दो भविष्यवक्ता यहाँ आए थे उनके यहाँ, जिनका नाम कालदेवल और कौंडिन्य था। इन्होंने भविष्य करके बताया था कि ये या तो बहुत बड़े चक्रवर्ती सम्राट बनेंगे या बहुत बड़े महान सन्यासी बनेंगे। और इन्हीं के राज्य में एक थे असित ऋषि, जिन्होंने तो सिद्धार्थ को महान सन्यासी होने की घोषणा भी कर दी थी। फिर एक दुखद घटना घटी। सिद्धार्थ की माँ महामाया उनके पैदा होने के सात दिन के बाद ही चल बसी। इनकी मृत्यु के बाद सिद्धार्थ का पालन पोषण इनकी मौसी प्रजापति गौतमी ने किया, जिनके साथ शुद्धोधन ने बाद में शादी भी कर ली थी। इसीलिए प्रजापति गौतमी उनकी विमाता या सौतेली माँ कहलाती हैं। बहुत ही छोटी उम्र में यानी 16 वर्ष की आयु में महात्मा बुद्ध की शादी शुद्धोधन ने शाक्यगढ़ की ही एक रूपवती कन्या थी यशोधरा नाम की, उसी से उनकी शादी कर दी। यशोधरा का और भी नाम था जैसे बिंबा, गोपा, भाद्रकच्छना। इसके बाद गौतम बुद्ध को एक पुत्र की भी प्राप्ति हुई, जिनका नाम राहुल रखा गया था। ये अपने राजमहल में बड़े आराम से शानो शौकत के साथ रहते थे। इनके पास कोई दुख, कोई दर्द न पहुंच पाए, इसके लिए इनके पिता शुद्धोधन ने बहुत सारी व्यवस्था कर रखी थी। फिर भी इनके मन में हमेशा सांसारिक कार्यों को लेकर मन नहीं लगता था और हमेशा दुनिया में दुख क्यों है इसके बारे में जानने की इच्छा होती थी। फिर एक दिन ये अपने प्रिय सारथी छंदक, या उसका नाम चन्ना भी था, उसके साथ रथ पर सवार होकर शहर घूमने के लिए चल पड़े।
इनका प्रिय घोड़ा था कंथक, जो रथ को खींच रहा था। उन्होंने बारी बारी से चार दृश्य देखे, जिसमें पहला दृश्य एक वृद्ध व्यक्ति का था, दूसरा दृश्य एक रोगी व्यक्ति का था जो बीमार था, और तीसरा जो एक शव यात्रा को ले जा रहे थे, रोते चिल्लाते भीड़ जा रही थी जो शव को ले जा रही थी। और चौथा दृश्य इन्होंने देखा एक खुशहाल संन्यासी को। यहीं से अंतिम दृश्य को देखकर महात्मा बुद्ध का मन सन्यास की ओर खिंच गया और 29 वर्ष की आयु में उन्होंने गृह त्याग कर दिया। गृह त्याग यानी घर छोड़ने की इस घटना को बौद्ध साहित्यों में महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। अब इसमें एक कहानी और भी जोड़ी जाती है कि इनके घर छोड़ने का कारण एक राजनीतिक कारण भी है, जिसमें कहा जाता है कि शाक्यों की पड़ोसी राज्यों कोलीय राज्य के साथ रोहिणी नदी के पानी को लेकर बहुत सारे युद्ध होते रहते थे और इसी वजह से अवसर पाकर शाक्यों ने कोलियों के दमन के लिए सिद्धार्थ को युद्ध करने को कहा और शस्त्र उठाने को कहा, लेकिन सिद्धार्थ ने ऐसा ऐसा नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने घर त्याग दिया। घर छोड़ने के बाद गोरखपुर ज़िले में अमोना नदी के किनारे उन्होंने काषाय वस्त्र धारण किया। काषाय वस्त्र सन्यासियों के वस्त्र को कहा जाता है, वो धारण किया और अपने सारथी छंदक और घोड़े कंथक से विदा ले लिया। घर छोड़ने के बाद सिद्धार्थ ज्ञान की खोज में इधर उधर भटकने लगे। इसे बौद्ध साहित्यों में आर्य परेषणा कहा जाता है। गृह त्याग के बाद महात्मा बुद्ध की जो सबसे पहले जिस गुरु से मुलाकात हुई थी, वे वैशाली के सांख्य दर्शन के गुरु थे, जिनका नाम आलार कलाम था। इनके 300 शिष्य थे। उन्होंने सिद्धार्थ को अरूप समाप्ति की शिक्षा दी थी। कुछ समय तक आलार कलाम के साथ रहने के बाद सिद्धार्थ की मुलाकात राजगृह के रुद्रक रामपुत से हुई। इनके भी 700 शिष्य थे। इनके साथ रहने के बाद भी उनको संतुष्टि की प्राप्ति नहीं हुई। आखिरकार गौतम बुद्ध गया चले गए। वहाँ पे निरंजना नदी, जो आजकल फल्गु नदी के नाम से जानी जाती है, इसी के किनारे एक वट वृक्ष के नीचे पांच ब्राह्मण भिक्षुओं के साथ। इन पांचों ब्राह्मण भिक्षुओं का नाम अस्सजी, आंज, कौंडिन्य, वप, महानाम और भद्य था, जो यहाँ पर इन्होंने छः वर्ष तक घोर तपस्या की। इस तपस्या के समय इन लोगों का भोजन अति सूक्ष्म था। पत्तों का रस पीते थे, हथेली भर दाल पर ही ये अपना जीवन यापन कर रहे थे। अब इतने अल्प भोजन के कारण इन लोगों का शरीर जर्जर हो चुका था, अस्थि दिखने लग गई थी। लेकिन इसके बाद भी जब इन्हें ज्ञान की प्राप्ति नहीं हुई तो उन्होंने उरुवेला, मतलब बोध गया के एक सेनानी की पुत्री थी सुजाता, उनके द्वारा प्रदान किए गए खीर को खाकर अपनी तपस्या को भंग कर दिया। उसी दौरान वहाँ से एक बंजारा गुजर रहा था, जिसने कहा, कि वीणा की तार को इतना मत कसो कि वो टूट जाए और इतना भी मत ढीला छोड़ो कि वह बजे ही ना। सिद्धार्थ को यहाँ से एक मध्य मार्ग मिला, जो कि बौद्ध धर्म का विश्व को दिया गया सर्वाधिक महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है। इसके बाद पांचों ब्राह्मण भिक्षुओं ने सिद्धार्थ को पथ भ्रष्ट समझकर, यानी कि उन लोगों को ये लगने लगा कि इन्हें ज्ञान की प्राप्ति नहीं हो सकती, ये बार बार कोई मध्य मार्ग अपना रहे हैं, खीर भी खा ले रहे हैं, तो उन्होंने इनका साथ छोड़ दिया और वे लोग सारनाथ चले गए। और फिर इधर खीर खाने के बाद महात्मा बुद्ध एक बार फिर से पीपल के वृक्ष के नीचे वज्रासन मुद्रा में समाधि लगाई और तपस्या करने लग गए। और इस बार सातवें सप्ताह यानी उनचासवें दिन उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। जिस दिन गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी ना, ये वैशाख पूर्णिमा का दिन था। अब आपको यहाँ पर एक चीज़ याद रखनी चाहिए कि गौतम बुद्ध का जन्म, इनकी ज्ञान की प्राप्ति और इनकी मृत्यु, ये तीनों ही दिन वैशाख पूर्णिमा का दिन था, इसीलिए इसे बुद्ध पूर्णिमा भी कहा जाता है। ज्ञान की प्राप्ति के बाद गौतम बुद्ध को दुख के रहस्य का पता चला और यह ज्ञान हुआ कि संसार यातनाओं और हर प्रकार से दुखों से भरा हुआ है, उसे पराजित करने के लिए क्या करना चाहिए, यह जानकारी मिली। ज्ञान की प्राप्ति के बाद ही सिद्धार्थ महात्मा बुद्ध कहलाए और गया बोध गया कहलाया और जिस पीपल के वृक्ष के नीचे उन्होंने ज्ञान की प्राप्ति की थी उसे बोधि वृक्ष कहने लगे। और इसी पीपल के वृक्ष जो बोधि वृक्ष कहलाया, एक बंगाल के शासक थे गौड़वंशीय, ये एक कट्टर शासक थे, इन्होंने इस पेड़ को कटवा डाला था बाद में। इसके बाद गौतम बुद्ध को तथागत भी कहा गया, जिसका अर्थ होता है वह जिसने सत्य को जान लिया हो। और ज्ञान की प्राप्ति के तुरंत बाद ही इन्होंने दो शिष्य भी बनाए। ये दोनों ही शूद्र बंजारे थे, जिन जिनका नाम तपस्सु और मल्लिक था। अब ज्ञान की प्राप्ति के बाद महात्मा बुद्ध चाहते थे कि सबसे पहले अपने पहले गुरु आलार कलाम और रुद्र रामपुत को अपना उपदेश दें, लेकिन तब तक उन दोनों की ही मृत्यु हो चुकी थी। फिर बाद में वे बनारस चले गए। सारनाथ में जो वो पांचों ऋषि जो सन्यासी सबसे पहले मिले थे ना पांचों, उनसे मिलने के लिए ये सारनाथ गए। सारनाथ में ये पांचों भिक्षुओं से मिले और अपना पहला उपदेश दिया। इसी घटना को धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। इसी के साथ उन्होंने बनारस के यश नाम के एक व्यापारी और उसके परिवार और मित्रों को मिलाकर साठ लोगों को बौद्ध धर्म में दीक्षित किया और इन्हीं सभी को लेकर सारनाथ में ही उन्होंने सबसे पहले बौद्ध संघ की स्थापना भी की।
बौद्ध संघ में सभी सदस्यों के अधिकार समान थे। वहाँ पे कोई बड़ा नहीं था, कोई छोटा नहीं था, सभी को बराबर स्थान मिलता था। लेकिन बौद्ध संघ में शामिल होने के लिए बहुत सारी शर्तें थी। बौद्ध संघ में जो सभा में सदस्यों को बैठाने की सारी व्यवस्था करता था ना, उसे आसन प्रज्ञापक कहते थे। ये एक अधिकारी होता था और सभा में प्रस्तुत किए जाने वाले निर्धारित प्रस्ताव को वृत्ति कहा जाता था। सभा में प्रस्ताव रखने की सूचना को नत्ति कहा जाता था। जब प्रस्ताव को बौद्धि समाज में प्रस्तुत किया जाता था तब यह अनुस्वान या कमवाचा कहलाता था। जिस प्रस्ताव पर मतभेद हो जाता था उसे अधिकरण कहा जाता था। संन्यास ग्रहण करने को प्रवज्ञा और अध्ययन काल का समय निस्साम कहलाता था। अब बात करते हैं कि बौद्ध संघ में प्रवेश करने के लिए अयोग्य व्यक्ति कौन-कौन होते थे। अब इसमें जिन व्यक्तियों की उम्र पंद्रह वर्ष से कम होती थी उन्हें अयोग्य मान लिया जाता था और जो लोग अपने माता-पिता की अनुमति के बिना आते थे उन्हें भी अयोग्य माना जाता था। अस्वस्थ, दिव्यांग, अंगहीन लोगों को, अपराधी को, कर्जदार, दास, राजसेवक को भी इस संघ में प्रवेश निषेध था और शुरुआत में तो महिलाओं को भी प्रवेश नहीं दिया जाता था। लेकिन बाद में इनके प्रिय शिष्य आनंद के कहने पर और मौसी गौतमी प्रजापति के अनुरोध किए जाने पर वैशाली में उन्होंने महिलाओं के प्रवेश की अनुमति दे दी थी और इस प्रकार पहली बौद्ध भिक्षुणी इनकी मौसी प्रजापति गौतमी बनी थी। उसके बाद मौसी की पुत्री नंदा और यशोधरा जो इनकी पत्नी थी, इन्होंने भी प्रवेश लिया और इसके बाद कई महिलाओं ने बौद्ध संघ में प्रवेश लिया। अब बौद्ध संघ में जो लोग शामिल हो जाते थे ना, उनके लिए कड़े नियम होते थे। ज़्यादा कड़े नहीं, लेकिन सैद्धांतिक नियम होते थे। इसमें इसमें दस नियमों का पालन करना अति आवश्यक था। ये दसों नियम ये थे कि जीव की हिंसा नहीं कर सकते थे, चोरी से दूर रहना होता था, ब्रह्मचर्य का पालन करना होता था, असत्य वचन नहीं बोलना होता था, मद्यपान यानी शराब से दूर रहना, असमय भोजन नहीं कर सकते थे, जो समय निर्धारित होता था उसी समय भोजन कर सकते थे, नृत्य गान से भी दूर होना होता था, माला, सुगंधित पदार्थ, इन सबसे भी दूर होना होता था। उच्च सैया और महासैया, सैया मतलब आप समझ ही रहे होंगे सोने की व्यवस्था जैसे बेड होता है। अब ये नहीं कि सिंहासन जैसी व्यवस्था या बहुत बड़े बिस्तर पर आप सो रहे हो, आपको नीचे चटाई बिछाकर ही सोना होता था और सभी लोग ऐसा ही करते थे। कई प्रकार के आभूषण जैसे सोने और चांदी के आभूषण, इसको भी छोड़ना होता था। अब बात करते हैं बौद्ध धर्म के प्रचार के बारे में। शुरुआत में ना गौतम बुद्ध अपने ज्ञान को प्रचारित नहीं करना चाहते थे, लेकिन ब्रह्मा संपत्ति के कहने पर उन्होंने अपने ज्ञान का प्रचार प्रसार करना शुरू कर दिया।
वर्षा ऋतु को छोड़कर वह सारे समय, मतलब कि चार माह को छोड़कर वो हर समय अपने प्रचार कार्यों में लगे रहते थे। उन्होंने प्रथम वर्षावास जिस स्थान पर बिताया था वह सारनाथ ही था। महात्मा बुद्ध ने सर्वाधिक वर्षावास जानते हैं कहाँ गुजारा था? कोसल महाजनपद में। कोसल महाजनपद की राजधानी श्रावस्ती थी, यहीं पे उन्होंने 25 वर्षों तक वर्षावास गुजारा था और इनके सबसे अधिक अनुयायी भी यहीं होंगे क्योंकि सबसे ज़्यादा समय भी यहीं गुजारा, और इसीलिए सबसे अधिक उपदेश भी अपने प्रिय शिष्य आनंद को संबोधित करते हुए यहीं पर दिए थे। ये तीनों चीज़ ही याद रखिएगा कि श्रावस्ती में ही इन्होंने सबसे ज़्यादा वर्षावास 25 वर्ष और सबसे ज़्यादा अनुयायी महाजनपद श्रावस्ती में ही और सबसे ज़्यादा उपदेश भी श्रावस्ती में ही दिए थे। इसके बाद उन्होंने सर्वाधिक वर्षावास क्रमशः राजगृह, वैशाली, कपिलवस्तु में गुजारे थे। महात्मा बुद्ध ने अपना अंतिम वर्षावास वैशाली में किया था। बात करें राजगृह में, राजगृह में बुद्ध जी ने हर्यक वंश के राजा बिंबिसार को उपदेश देकर अपना अनुयायी बनाया था। इसके बाद कपिलवस्तु में अपने मौसेरे भाई नंद को उपदेश दिया और राजगिरी के रास्ते में आनंद और देवदत्त दोनों को उपदेश दिया था। हालांकि आनंद तो उनका प्रिय शिष्य बन गया, लेकिन देवदत्त विरोधी बन गया था। गौतम बुद्ध ने श्रावस्ती में एक डाकू थे अंगुलीमाल, इनका भी हृदय परिवर्तन किया था। इसके बारे में तो आपने कहानियाँ बहुत सारी देखी भी होंगी, कई जगह पढ़ी भी होंगी। बाद में इनको अपना शिष्य भी बनाया था इन्होंने। महात्मा बुद्ध को अपने जीवन काल के अंतिम समय में बौद्ध धर्म का प्रचार करते हुए पावा पहुँचे थे। वहाँ पर चुंद नाम का एक कर्मकार यानी लोहार या सुनार होगा, उसने भिक्षा में सुअर का मांस खिला दिया था गौतम बुद्ध जी को, जिसके खाने के बाद उनकी तबीयत खराब हो गई। इसके बाद वे कुशीनगर पहुँचे, जहाँ अंतिम उपदेश दिया था गौतम बुद्ध ने, जिसके बाद चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में साल वृक्ष के नीचे 80 वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हो गई। मृत्यु की इस घटना को बौद्ध साहित्यों में महापरिनिर्वाण कहा जाता है। उन्होंने अपनी मृत्यु के समय इस बात की घोषणा की थी कि मेरा कोई उत्तराधिकारी नहीं होगा और मेरे वचन ही आपके मार्गदर्शक होंगे। और अंतिम में उन्होंने ये भी कहा था कि मेरे मृत्यु का जिम्मेदार किसी को न ठहराया जाए। उनका अंतिम संस्कार भी कुशीनगर के मल्लों ने किया था। अंतिम संस्कार के बाद महात्मा बुद्ध शरीर के अवशेष को प्राप्त करने के लिए आठ दावेदार बन गए थे। इनकी अस्थियां प्राप्त करने वालों में मगध के अजातशत्रु, वैशाली के लिच्छवी, कपिलवस्तु के शाक्य, पावा के मल्ल, कुशीनगर के मल्ल, वेदद्वीप के ब्राह्मण, रामग्राम के कोलिये, अलकप्पा के बुलियगढ़ थे। इन सभी में गौतम बुद्ध के अवशेष को लेकर झगड़ा हो रहा था। तब द्रोण नाम के एक ब्राह्मण ने मध्यस्थता करके सबको बराबर में अवशेष बांट दिए थे।
तो आप लोगों ने इस वीडियो में गौतम बुद्ध के जन्म से लेके इनके महापरिनिर्वाण के बारे में जानकारी ली होगी। इसमें काफ़ी शब्द ऐसे हैं जो इम्पोर्टेंट है एग्ज़ाम रिलेटेड, तो आप उन शब्दों को नोट कर लीजिएगा। अब हम लोग इसका एक अगला पार्ट भी बनाएंगे जिसमें गौतम बुद्ध के धर्म के प्रचार के बारे में, sangitiyo ke baare me और बौद्ध धर्म में हुए विभाजन के बारे में लेंगे जानकारी। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.